ऐसा लगता है नागपूर में हीट एंड रन की इसका दोर चल रहा है नागपूर के वाड़ी पुलिस स्टेशन अंतरगत अमरावती रोड पर एक और हीट एंड रन का मामलाब प्रकाश में आया है महिला की हालत गंभीर है और उसका इलाज चल रहा है नागपूर शहर में फिरहाल हीट एंड रन की घटना आये रुकने का नाम नहीं ले रही है ताजा मामला वाड़ी पुलिस स्टेशन के अंतरगत सामने आया है जहां अग्यात मोटर साइकल चालक ने सडक पार कर रही मा बेटी को कुचल दिया और मोगे से भाग गया मिली जानकारे के मुताबिक भावना देउलकर नाम की महला अपने 9 साल के बेटे दक्ष और 6 साल की बेटी गारगी के साथ वाड़ी के रघुपती नगर में रहने वाले एक रिष्टेदार से मिलने आ रही थी भावना अपने आटो से उदर कर अपने दो बच्चों के साथ अमरावधी रोड पर भारत अपार्टमेंट के सामने सड़क पार कर रही थी तभी एक अग्याद बाइक सवार ने लापरवाही से अपनी बाइक चलाई और भावना और गारगी को टक कर मार दी जिससे वे गंभी रूप से घायल हो गए दोनों को इलाज के लिए मेडिकल अस्पिताल में भरती कराया गया